सो हे गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। सो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने नेटवर्क प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं। यानी कि आमतौर पर आजकल बहुत से लोगों को नेटवर्क से रिलेटेड बहुत सी प्रॉब्लम होती ही रहती हैं। तो आपको मैं आज इस वीडियो में एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिस ट्रिक को करके आप अपने नेटवर्क को लगभग 100 Mps बूस्ट कर सकते हो। तो वीडियो एंड तक देखना और वीडियो को बारीकी से समझना, तभी आपको ये वीडियो जो है समझ में आएगी और जो है ट्रिक आप अपने फ़ोन में कर कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, आपको अपनी सेटिंग वाले ऐप में चले जाना है। इसमें जाने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा dual SIM and mobile network. Her phone में जो है ये ऑप्शन डिफरेंस होता है, तो मेरे में इस प्रकार है, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर दो सिम दिखाई पड़ रही होंगी। आप अगर अपने फ़ोन में एक सिम यूज करते हैं तो आपके फ़ोन में एक सिम जो है दिखाई जाएगी। अगर आप दो सिम यूज करते हैं और आप किसी एक सिम से नेटवर्क का मतलब प्रयोग करते हैं तो आप उस सिम को यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। तो माना कि मैं दूसरी सिम को जो है चूज़ करना चाहता हूँ, इसलिए इसको चूज़ कर लिया हूँ। इतना करने के बाद अब आपको यहाँ पर नीचे की साइड आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा access point name APN। इसका जो शॉर्ट फॉर्म होता है वो होता है APN। तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब आपको ऐड जो ऊपर के ऊपर ऑप्शन दिख रहा है आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर जो है ये सभी जो है सेटिंग को सेटिंग को सेट करना है। एक एक सेटिंग बारीकी से समझना है, यहीं पर जो है आप भूल कर सकते हैं। तो वीडियो को ज़रा भी स्किप मत करिएगा। आपको सिंपली नेम वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और इस पर एक जो है नेम सेट करना है। उस नेम को कैसे सेट किया जाएगा देखिए, यहाँ पर टाइप करना है आपको ग्रिड फोर जी टावर। इतना टाइप करने के बाद आपको सिंपली इसको सेव कर देना है। इतना करने के बाद अब आपको दूसरा ऑप्शन दिख रहा होगा APN का, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर टाइप करना है five G test ing on टावर। इतना करने के बाद आपको इसे भी सिंपली सेव कर देना है। आपको ये दोनों सेटिंग करने के बाद अब आपको मैं जो है यहाँ पर तीसरी सेटिंग बताता हूँ। आपको यहाँ पर प्रॉक्सी को भी छोड़ देना है, पोर्ट को भी छोड़ देना है, यूज़र नेम को भी छोड़ देना है, पासवर्ड को भी छोड़ देना है और आपको सीधा सर्वर पर चले आना है। आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सर्वर एक सेट कर देना है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पर आप कौन सा सर्वर सेट करेंगे। तो आपको यहाँ पर टाइप करना है W W W dot Google dot com. इतना करने के बाद आपको सिंपली इसको सेव कर देना है। इतना करने के बाद अब आपको फिर एम एम एस सी भी छोड़ देना है, एम एम एस प्रॉक्सी भी छोड़ देना है, M S M M S port भी छोड़ देना है, एम सी सी जो है आपको चार सौ पाँच ही रखना है, M N M N S C M N C आपको आठ सौ इकहत्तर ही रखना है और आपको इसी प्रकार जो है सभी सेटिंग रखना है। आपको इन सेटिंग में कुछ भी नहीं करना है। आपको सिंपली इसको यहाँ से सेव कर देना है। सेव करने के बाद अब आपकी जो है ये ए पी एन दूसरी जो है ये क्रिएट हो चुकी है और आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ से कट कर देना है। कट करने के बाद यहाँ पर आपको जो है इसको चूज़ करने के बाद आपको सिंपली इसको कट कर देना है। कट करने के बाद आपको सिंपली फ़ोन को स्विच ऑफ करके फिर से खोलना है। खोलने के बाद आपका जो फाइव जी नेटवर्क है, यानी कि आपका जो नेटवर्क प्रॉब्लम है प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगा। तो आपको इस ट्रिक को करके जो है अपने नेटवर्क प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं और जो है नेटवर्क का फुल मज़ा ले सकते हैं। तो आपको इस ट्रिक को अपने फ़ोन में करना है और बताना है कि आपके फ़ोन में ये ट्रिक हो रही है या फिर नहीं हो रही है। बेसिकली ये आपके फ़ोन में हंड्रेड परसेंट जो है अप्लाई होगी। तो वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दें, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।